Unsaid का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Unsaid का अर्थ होता है जो कहा न गया हो, यानी कि जो से नहीं किया गया हो उसे हम Unsaid कहते हैं, यानी कि अनकहा, चुप या अकथित। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि कुछ चीज़ों को न कहना ही बेहतर होता है या अनकहा रहने देना ही बेहतर होता है, तो आप कहेंगे some things are better left unsaid. Some things are better left unsaid.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।